Hello everyone, welcome back to AK poly. दोस्तों आप सब कैसे हैं? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। और दोस्तों आज के इस लेक्चर में हम Civil engineering के थर्ड semester के सारे छात्रों के लिए आज Building Drawing स्टार्ट करने वाले हैं, जिसमें कि दोस्तों आज के इस लेक्चर में हम सब Building Drawing से रिलेटेड हमें कौन-कौन से टॉपिक की स्टडी करना है, सबसे पहले दोस्तों हम उस सभी टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं। ओके, तो चलिए दोस्तों ध्यान दीजिएगा कि हमें Building Drawing के अकॉर्डिंग जो है कौन-कौन से टॉपिक पढ़ने हैं, और then after दोस्तों हम सब प्रत्येक टॉपिक को जो है एक अच्छे वे में पूरा स्टेप बाय स्टेप कवर करेंगे। ओके ना, तो चलिए दोस्तों ध्यान दीजिए। देखिए जैसा कि दोस्तों आप सभी लोग देख पा रहे हैं यहाँ पर कि सेक्शन फर्स्ट के अनुसार यहाँ पर देखिए ड्राइंग नंबर फर्स्ट लिखा हुआ है, ठीक है, जिसमें दोस्तों ध्यान दीजिए आपको क्या बनाना है, ठीक है। फिलहाल दोस्तों इसमें ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि दोस्तों हम आपको जो भी ड्राइंग बताएँगे वो सारी ड्राइंग को दोस्तों पूरा डिटेल में वहाँ पर हम आपको पूरा अच्छे तरीके से समझाएँगे, ठीक है। और जो भी वैल्यू दिए रहेंगे उनका हम लोग दोस्तों यूज भी करेंगे, और जो वैल्यू नहीं दिए रहेंगे उसे हम लोग अपने ओर से कितना लेते हैं उसे भी हम आपको पूरा अच्छे से बताने वाले हैं। ओके दोस्तों, तो दोस्तों सीधा केवल आप लोग ये समझिए कि हमें क्या-क्या चीज़ Building Drawing के अकॉर्डिंग स्टडी करना है। ओके ना, तो चलिए दोस्तों ध्यान दीजिए, जैसा कि देखिए लिखा भी गया है यहाँ पर कि details of spread footing foundations, ठीक है दोस्तों, मतलब हमें स्प्रेड फुटिंग फाउंडेशन को बनाना है। ओके दोस्तों, देखिए जिसमें लिखा है for a load bearing and non load bearing wall for given thickness, मतलब दोस्तों इसका थिकनेस जो है वो दिया रहेगा, और कह रहा है कि walls with the help of given data, ठीक है दोस्तों, मतलब गिवन डाटा के हेल्प से हमें इसे बनाना भी रहेगा, और रूल ऑफ the thumb मतलब इसके रूल के अकॉर्डिंग सारा कुछ, ठीक है दोस्तों। तो वही चीज़ लिखा गया जो हमने आपको अभी भी बताया कि इसमें जो है दोस्तों जो भी गिवन डाटा दिए रहेंगे उन्हें का हम लोग फॉलो करेंगे, और जो नहीं दिया रहेगा तो उसके लिए हम कितना लेते हैं ये सारी डिटेल हम आपको तो जो हम आपको वहाँ पर ड्राइंग बनाएँगे तो वहाँ पर हम आपको बता देंगे। ओके, तो दोस्तों बोलिए इतना समझ पाए ना कि हमें अपने ड्राइंग नंबर फर्स्ट के अनुसार जो है कि स्प्रेड फुटिंग फाउंडेशन को बनाना है। ओके दोस्तों, तो चलिए अब ध्यान दीजिए कि हमें दूसरे टॉपिक के अंतर्गत दोस्तों कौन सा ड्राइंग बनाना है। ध्यान दीजिए, देखिए यहाँ पर कि plan of T and corner junction of wall of one brick, और दोस्तों एक व एक बटे दो brick and two brick thick in English bond. That में दोस्तों हमें अपने ड्राइंग नंबर टू के अनुसार जो है इंग्लिश बॉन्ड बनाना है, ठीक है दोस्तों। क्या चीज़, तो इंग्लिश बॉन्ड, ओके, वो भी दोस्तों टी जंक्शन में बनाना है, ठीक है। और दोस्तों कॉर्नर जंक्शन का मतलब ये है कि एल जंक्शन में, ठीक है, जिसे कि दोस्तों हम आपको जब ड्राइंग बताएँगे तो वहाँ पर बताएँगे टी जंक्शन क्या होता है और एल जंक्शन क्या होता है। तो दोस्तों टी और एल के बेस पर ही हम लोग एक ब्रिक का या फिर एक बटे दो का या फिर दो ब्रिक का इंग्लिश बॉन्ड बनाते हैं। ओके ना? तो चलिए दोस्तों, बोलिए इतना समझ पाना कि दूसरे ड्राइंग के अंतर्गत हमें इंग्लिश बॉन्ड बनाना है, ठीक है? तो चलिए दोस्तों, अब ध्यान दीजिए, अब देख लेते हैं हम सब अपने तीसरे ड्राइंग की बात कर लेते हैं। देखिए जैसा कि दोस्तों देखिए तीसरे ड्राइंग में यही लिखा गया है कि drawing plan elevation of arches, circular arch और सेगमेंटल आर्च। ओके दोस्तों, तो दोस्तों इसका कहने का मतलब ये है कि ड्राइंग नंबर थ्री के अनुसार हम सब आर्च के बारे में सीखेंगे, ठीक है, जिसमें कि दोस्तों आर्च दो प्रकार के होते हैं, सर्कुलर और सेगमेंटल, ठीक है। ये सारी डिटेल चीज़ें दोस्तों हम आपको जब जो भी टॉपिक पढ़ाएंगे तो वहाँ पर बताएंगे, ठीक है। और वैसे भी दोस्तों एक बात कहें आपको, तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि फर्स्ट semester में आप लोगों ने इंजीनियरिंग Drawing पढ़ा होगा दोस्तों, बट उसके एग्जाम में ये होता है कि कभी-कभी थ्योरी भी पूछ देता है, ठीक है। बट दोस्तों आपके इस Building Drawing में थ्योरी नहीं पूछता है, क्योंकि आपके थर्ड semester में दोस्तों एक सब्जेक्ट और है जिसका नाम है बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन। तो दोस्तों बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन जो है वो सेम आपकी Building Drawing से रिलेटेड है, ठीक है। क्योंकि दोस्तों बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन जितना अच्छा पढ़ेंगे उतना नॉलेज जो है दोस्तों आपको Building Drawing में बनाने में बहुत ही अच्छा फील होगा, जो भी ड्राइंग बनाएंगे Building Drawing का। ओके, क्योंकि दोस्तों आप Building Drawing में सिर्फ वही ड्राइंग बनाने वाले हैं जो आपके बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में थ्योरी के रूप में आप पढ़ने वाले हैं, ठीक है दोस्तों। इसका पूरा नॉलेज जो है Building Drawing का उसे आप लोग बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में पढ़ेंगे, ठीक है, जो कि आपका एक अलग सब्जेक्ट है। तो दोस्तों इसीलिए इतना आप लोग याद रखेंगे कि जो आपका दोस्तों Building Drawing है इसमें सिर्फ और सिर्फ एग्जाम में ड्राइंग बनाने के लिए ही देता है, ठीक है, इसमें थ्योरी नहीं पूछता है, थ्योरी आपका बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में ही पूछ लेता है। ओके दोस्तों, उम्मीद है इतना समझ पाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों ध्यान दीजिएगा, हम लोग तीसरे ड्राइंग के अंतर्गत यही पढ़ने वाले हैं कि drawing plan elevation of arches, वो भी सर्कुलर और सेगमेंटल को। ओके दोस्तों, तो अब ध्यान दीजिए चौथे ड्राइंग के अनुसार दोस्तों हमें ये पढ़ना है कि elevation sectional plan and sectional side elevation of flush door, ठीक है, और दोस्तों फुल्ली ग्लास डोर और fully panel door with wire gauge shutter, और दोस्तों partially panelled and partially glass door भी पढ़ना है, ठीक है दोस्तों। डेट में दोस्तों हमें अपने ड्राइंग नंबर फोर के अनुसार जो है हमें डोर के बारे में पढ़ना है। ओके दोस्तों, जिसमें कि दोस्तों आप सभी लोग देख पा रहे हैं क्या है, फ्लूश डोर है, फुल्ली ग्लास डोर है, फुल्ली पैनल डोर है, ये सारे जितने भी डोर हैं दोस्तों इसे हम आपको स्टेप बाय स्टेप अलग अलग लेक्चर में कवर कराएंगे, ठीक है दोस्तों, वो भी एक अच्छे वे में। और दोस्तों हम लोग प्रत्येक टॉपिक को जो है एक से दो बार, मतलब दो से तीन लेक्चर में हम आपको मतलब उस टॉपिक को पढ़ाएंगे, जिससे कि दोस्तों वो चीज़ आपका पूरा अच्छे तरीके से कंसेप्चुअली जो है दोस्तों कवर हो जाए, ठीक है। तो चलिए अब ध्यान दीजिए दोस्तों, अब है आपका सेक्शन नंबर टू के अनुसार, ठीक है, जिसमें ध्यान देंगे आप लोग। देखिए सेक्शन नंबर टू के अनुसार दो, जो दोस्तों ड्राइंग नंबर पाँच दिया हुआ है, इसे ध्यान से पढ़िए। देखिए कि ड्राइंग प्लान, ठीक है दोस्तों, elevation of a small building by measurement and foundation details and section elevation. Okay दोस्तों, तो दोस्तों इसके कहने का अर्थ यह है कि हम लोग ड्राइंग प्लान, एलिवेशन, वो भी मतलब छोटे बिल्डिंग का एलिवेशन और मेजरमेंट उसका जानेंगे कि बिल्डिंग का मेजरमेंट कितना लिया जाता है और उसमें फाउंडेशन का पूरा detail and sectional elevation, total सभी चीज़ों को जानेंगे दोस्तों, ठीक है। और दोस्तों एक बात याद रखिएगा, जिस प्रकार आप लोगों ने फर्स्ट semester में इंजीनियरिंग ड्राइंग में आप लोगों ने एक चैप्टर होगा आर्थोग्राफी जिसे पढ़ा होगा आप लोग, ठीक है। तो दोस्तों आप लोग जानते थे उसमें कि आर्थोग्राफी जो था वो एग्जाम में यदि आ जाता है तो उससे जो है आप लोगों का मतलब पूरा पास होने का वही केवल एक ही क्वेश्चन दे देता है नंबर, ठीक है। तो दोस्तों उसी प्रकार जो है आपके Building Drawing में भी है, ठीक है। एक क्वेश्चन ऐसा है जो कि यही है दोस्तों, जिसमें कि आपको एक बिल्डिंग का जो है एलिवेशन, सेक्शनल साइड और प्लान बनाना रहता है। ओके दोस्तों, जो कि दोस्तों तीस, पच्चीस से तीस नंबर में पूछा जाता है ये क्वेश्चन, ठीक है, जो कि दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। ओके, और इस चीज़ को दोस्तों हम आपको तीन से चार लेक्चर में प्रोवाइड करेंगे, जिससे कि आपको इसे बनाने पूरा अच्छी तरीके से आ जाए, ठीक है। क्योंकि दोस्तों Building Drawing civil engineering के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जिसमें कि आप यही जानेंगे कि हमें कौन, हमें मतलब कोई बिल्डिंग रहे तो वहाँ पर कैसे, कहाँ पर कौन सा रूम बनाना है, कहाँ से बनाएंगे, कैसा उसका सेक्शनल काटेंगे, कैसे देखेंगे, कैसा देखने में लगेगा, ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको इसके अंतर्गत हम बताएंगे। ओके दोस्तों, तो चलिए दोस्तों then after अब हम लोग अपने अगले टॉपिक को देखते हैं, ठीक है। ध्यान दीजिए दोस्तों, अगला टॉपिक है ड्राइंग सिक्स, ठीक है दोस्तों। ड्राइंग नंबर सिक्स को देखिए, ड्राइंग डिटेल्ड वर्किंग प्लान मतलब elevation and section for a residential building from a given line plan और given data showing details of foundation, roof and parapet, ठीक है दोस्तों, मतलब रूफ मतलब छत और परफेक्ट का हम लोग क्या देखेंगे दोस्तों, एलिवेशन और सेक्शनल साइड के बारे में। ओके दोस्तों, तो दोस्तों ये भी बिल्डिंग से रिलेटेड है, तो इसे भी दोस्तों हम लोग ड्राइंग नंबर सिक्स के अंतर्गत हम लोग पढ़ेंगे। ओके दोस्तों, और दोस्तों एक बात याद रखिएगा कि जो आपका फर्स्ट semester में जैसा आप लोग पढ़े हैं इंजीनियरिंग ड्राइंग, उससे दोस्तों ये Building Drawing में बहुत अंतर है, ठीक है, इतना याद रखिएगा। क्योंकि दोस्तों आप लोगों ने फर्स्ट semester में जो इंजीनियरिंग ड्राइंग पढ़े थे उसमें मान लीजिए जैसे कि यहाँ पर कोई एक, मान लीजिए कोई भी चीज़ है, कोई वस्तु है, ठीक है, उसमें आप लोगों ने पढ़ा होगा यदि यहाँ से लेकर यहाँ तक इसकी लंबाई तीन मीटर है, तो दोस्तों आप लोग अपने जो ड्राइंग चार्ट होती है उस पर आप लोग हमेशा जो है इस वस्तु को हमेशा तीन मीटर ही बनाते थे, ठीक है, क्या तीन मीटर ही आप लोग अपने स्केल से नाप के बनाते थे। ओके दोस्तों, बट Building Drawing में यही चीज़ दोस्तों यदि यहाँ पर तीस मीटर करके दी रहती है, दो सौ मीटर करके दी रहती है, ठीक है, तो इस कंडीशन में जो है जो हमारे ड्राइंग चार्ट होते हैं वो छोटे पड़ जाते हैं, ठीक है, और ड्राइंग चार्ट छोटे पड़ने के कारण हम लोग दोस्तों इसके लिए स्केल मानते हैं, ठीक है। तो दोस्तों मेन चीज़ यही है क्या स्केल मानना, और मेन डिफरेंस भी यही है, ठीक है, इंजीनियरिंग ड्राइंग और Building Drawing में। ओके दोस्तों, हालांकि दोस्तों हम आपको बताएंगे, ठीक है, कि कैसे स्केल लिया जाता है, क्योंकि दोस्तों ये टोटल जो Building Drawing है टोटल में स्केल मान के ही लगाना पड़ेगा। ओके, और दोस्तों इसी के साथ साथ जो है आप जब आगे चल के फोर्थ semester में एक सब्जेक्ट और पढ़ेंगे जो है आरसीसी ड्राइंग, उसमें भी इसी प्रकार आपको मान के ही पढ़ना रहेगा, ठीक है दोस्तों, स्केल मान के ही सारा ड्राइंग सॉल्व करना रहेगा। ओके, तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आप समझ पाओगे। तो चलिए अब ध्यान दीजिए दोस्तों, अब देख लेते हैं हम सब अपना सातवां ड्राइंग जिसका नाम है ड्राइंग्स ऑफ फॉलोइंग फ्लोर्स के बारे में, ठीक है दोस्तों। मतलब नीचे इसके फ्लोर दिए गए हैं, जैसा कि दोस्तों आप लोग यहाँ देखिए, पहला मतलब ब्रिक फ्लोर, मतलब जो छत जो होते हैं ईंटे के बनाए जाते हैं, उनके लिए देखिए कहा जा रहा है डायगोनल बॉन्ड और हेरिंग बोन बॉन्ड, ठीक है दोस्तों। इसके अंतर्गत हम लोग दो बॉन्ड पढ़ेंगे, ठीक है। और ध्यान दीजिए दोस्तों, आगे लिखा है तीसरा जो है वो है बॉन्डेड सीमेंट कंक्रीट फ्लोरिंग या फिर मार्बल फ्लोरिंग या फिर टेराजो फ्लोरिंग, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों इसी के साथ साथ हम आपको टेराजो जो दोस्तों आपका फाउंडेशन होता है इससे भी बनवाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों इतना ध्यान दीजिएगा, इसमें यही कहा जा रहा है कि मतलब जो छत है उसे मार्बल का चाहे बना दीजिए, चाहे या फिर टेराजो का बनाइए या फिर कंक्रीट का। ओके दोस्तों, तो अब ध्यान दीजिए तीसरे टॉपिक के अंतर्गत इसमें ये लिखा है कि कैरमिक या फिर वेरीफाइड फ्लोरिंग। ओके दोस्तों, उम्मीद करते हैं दोस्तों इतना आप समझ पाओगे। तो दोस्तों एक चीज़ यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, जो दोस्तों फ्लोरिंग होता है, फ्लोरिंग मतलब दोस्तों फर्श होता है, ठीक है, शायद हम आपको छत बताते हुए चले आए हैं, ठीक है, सॉरी, ध्यान दीजिएगा। अब देखिए दोस्तों अपना अगला जो है, अगला दोस्तों टॉपिक है ड्राइंग नंबर एट के अनुसार, यह है दोस्तों ड्राइंग ऑफ फ्लैट रूफ, ठीक है, मतलब दोस्तों छत के, मतलब एक फ्लैट के छत के बारे में हमें जो है उसे शो करके उस पर हीट का इंसुलेशन प्रोविजन करना है। ओके दोस्तों, तो अब ध्यान दीजिए दोस्तों सेक्शन नंबर थ्री के अनुसार देख लीजिए, ड्राइंग नंबर नाइन आता है जिसमें दिया है drawing detail of damp proofing arrangement of roof and walls as per, वो भी दोस्तों क्या दिया है यहाँ पर देखिए मानक के आधार पर, बी आई एस कोड के आधार पर, ठीक है, सो द रेन वाटर और ड्राइंग्स अरेंजमेंट आल्सो, ठीक है दोस्तों। इसके अनुसार हमें यही जानना है दोस्तों कि प्रूफिंग अरेंजमेंट के जो दोस्तों प्रूफिंग अरेंजमेंट में मतलब जो है दोस्तों रूफ के जो वाल्व बनाने के तरीकों को जानना है, ठीक है दोस्तों। उम्मीद करते हैं इतना भी समझ पा रहे होंगे। तो देखिए दोस्तों अब आगे जो कि ड्राइंग नंबर टेन के अनुसार, ठीक है, ड्राइंग नंबर टेन के अनुसार हमें ये जानना है कि दोस्तों drawing damp proofing details in basement of building, मतलब किसी भी बिल्डिंग के बेसमेंट का पूरा डिटेल में डैम्प प्रूफिंग क्या दोस्तों है, डैम्प प्रूफिंग हमें तैयार करना है। ओके दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप इतना समझ पा रहे होंगे। ओके, तो दोस्तों इतना आप लोग बेफिक्र रहिएगा, ठीक है, कि हमें जो भी चीज़ें पढ़नी है उसका हम step by step single single lecture में दोस्तों हम सब एक अच्छे वे में कवर करेंगे। और दोस्तों एक चीज़ याद रखिएगा कि हम जो पहला लेक्चर आपको प्रोवाइड करेंगे, ठीक है, किसी भी मतलब न्यू टॉपिक का, जैसे मान लीजिए हमने आठवां टॉपिक स्टार्ट कर दिया यहाँ पर, ठीक है, आठवां टॉपिक जब भी स्टार्ट करेंगे तो दोस्तों इसका एक लेक्चर जो पहला बनाएंगे वो पूरा डिटेल में बनाएंगे, जिसमें कि दोस्तों यदि ये जो लेक्चर है, ठीक है, इसमें जो भी मतलब ड्राइंग है यदि वो 20 मिनट में बनने के लायक है, फिर भी इसे हम दोस्तों यदि 30 मिनट लगा देंगे, ठीक है, जिससे कि आपका पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जाए पहले ही लेक्चर में, ठीक है। Then आफ्टर अगले लेक्चर में हम दोस्तों यदि बीस लेक-, 20 मिनट में होता है तो उतना ही फास्ट हम लोग बनाएंगे, जिससे कि आपको अच्छे से समझ में भी आ जाएगा, ठीक है, यदि पहला लेक्चर पूरा अच्छे से समझे रहेंगे तब पूरा डिटेल के साथ। ओके दोस्तों, तो ध्यान दीजिएगा, तो हम आपको इसी प्रकार पढ़ाने वाले हैं। ओके दोस्तों, तो दोस्तों अब बहुत ही जल्द मिलते हैं हम सब अपने अगले लेक्चर में, वो भी, वो भी दोस्तों स्प्लिट फुटिंग फाउंडेशन के साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, bye bye, all the best.